किस नहीं दूप है बहार रहूँ बाए आई काड ले लो बाए इधर देखके जी बस बच्चे चले गए है स्कूल रादे रादे सभी को कैसे हैं आप सभी स्वागत है आपका एक और नए व्लोग में और बस राद को ही मेगी वाले जो जगा होते है ना राद को ही क्लीन करके जाती है ताकि जब मुझे सुबा सफाई करने में दिक्कत हूँ ओल्मोस्ट मैं सोचती हूँ कि राद को ही थोड़ी सी जैसे बच्चे बात वे स्वागति रहा होता है ना बिलकुल विख्रावा होता है सोफई के कपड़ें वह भी क्रेव होते है तेबल पर बहुत सारा समान पढ़ावा होता है ओर कहीन कहीं समान पढ़ावा होता है र्याँश तो जहां उठाता है कि लanden ओने उबर चोड़ें लツ remarks तो बस कुछ ना कुछ पढ़ा रहता है लेकिन मैंने कोशिश मेरी रहते हैं कि फुड़ा सा मैं अरेंज करके सूंँ तो सुबा उठकर मुझे थोड़ा सा काम काम करना पड़े तो बस अभी पानी लियाई हूं पीने के लिए क्योंकि मैं एक बोतल पूरी तो नहीं लेकिन अ एक बोतल तो जरूर पीना चाहिए सुबा सुबा तो मतलब दो गलास तो पीने चाहिए मूं दो क्या है चलिए फिर देखते हैं आज का रूटीन कैसा रहेगा शेयर करूंगी जो जो मैं करूंगी कोई नियू डिश पनाती हूं या कुछ भी आनिटिंग सो जो भी हो तो च करके बताना किस भी रहें किस को लगता है कि मझे लहको का जो सेशन है मैं यह चितने मेरे साथ भी करूं देखते हैं कोमेंट करके बताना तरहीं ुद्स मैं चुफ फाइब रहां साफ सफाई करके और वीडियो की इटिशन ओपने वही मेर को ना बहुत गर्मी लगती है खाना बनाते वे और खाने में भी बाल वगएरा ना जाये तो मैं अपने बालों को ना सिक्योर कर लेती हूं तो बस यहां पर खाना बनाने की तयारी चल रही है मेरे पास ना सब्जिया रखी है तो मैंने सोचे चलो आज चावल तो मैंने सोया बीन और आलू डाल दिये ते और काफी देर तक इनको भूना था इनको भूनते हैं ने इनका टेस्ट काफी अच्छा होता है फिर मैंने सारे बेसिक मसाले डाल दिये ते जब भून गई थी जैसे कि नमक मेर्च हल्दी दनिया पाउडर और डाल दिया कराब मसाला स्पाइस इस के लिए और चावल मैंने पहले ही ओके रगदी थे जब मैने आधनने सफाई कर दी तो चावल अच्छे से भीङ जाए तो बस यहां पर टेस्टी सोय बीन वाले अलू सोय बीन वाले नमक मिर्च वाले चावल हम तो इनको यही कहते हैं आप लोग बताना और मेरी दादी कहां करती थी कि खिचडी या चावल के पांच यार होते हैं जैसे की घी चटनी आचार दही और क्या बोला था मतलब आप किसी भी उससे खाना चाहें विरियेशन में तो बस और बस आप सभी से नहां एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें अगर आपको मेरी थोड़ी सी भी विरियेशन में विडियो अच्छी लगती है तो बस यहां पर खाना दे रही थी मैं सभी को और यह चावल ना बहुत जल्दी बन जाते हैं और जटपट वाला दो पहर का लंच है क्योंकि कहीं बार ना मन नहीं करता बनाने का फिर रियांशन मुझे ही बोला कि मम्मी आज मैं भी रोटी न आख लेता है और हम लोग ना घर में मतलब हम लोगों को आदत है नेरी बेटी को और पीवु को भी कि हम ना दही जरूर लेती है नहीं लेती तो मैं घरमे ही ना चाज बना लेती हूं लस्टी टाई और बच्चे जब ट्यूशन चले गए तो मैंने देखी थी काल कूट जुल्म किया जाता है ना मतलब मतलब अगर आप एक लेडी प्यारी लड़की है उसने किसी को मना कर दिया या मतलब कोई भी अपने पॉर्सनल बास शेयर कर दी तो उसके साथ वो मतलब कितना गलत करते है ना ये इस मूवी में दिखाया गया है प्लीज आप लोग जरूर देखना अगर आपके पास चाइम हो तो जियो सिनेमा पर काल कूट के नाम से ये सीरीज है काफी अच्छी सीरीज थी मतलब उस लड़की पर इतना बुरा होता है ना उसके साथ मैं बता नहीं सकती आपको चलिए फिर ना सीधा दोपहर में तो मैंने ये मूवी देखी थी सीरीज इसके बाद सीधा शाम को मेरे को मशीन लगानी होती है क्योंकि बच्चों के कपड़े दोने थे मैं हाथ से दोरी थी फिर मेरी कमर में दर दोगा तो मैंने का चलो यार ऑटोमेटिक है मशीन लगाई देती हूँ बाकी साथ वले भी कपड़े दूल जाएंगे और मुझे फिर कुछ समझ नहीं आ रहा था मैं शाम को क्या बनाऊं तो बैंगन रखे वेते मैंने डिसाइड करा चलो यार आलू बैंगन बना लेते हैं आलू बैंगन और चावल मेरे घर में सभी को बहुत पसंड है तो बस मैं उसी की तैयारी कर देती और साथ साथ यहां पर मशीन लगा दी थी शाम के टाइम ही और अब यहां पर बन जाएंगे आलू बैंगन चावल और आजकल बिग बहुत बहुत ही जाधा इंट्रस्टिंग आ रहा है सवच में हम तो बिग बॉस के टाइम से पहले मैं अपना सारा काम कतम कर लेती हूँ अभी यह मैं जल्दी जल्दी किसी लिए लगी में कि बिग बॉस आएगा तो मैं सारे काम कतम कर दूँ खाना में अल्मूस्ट बना के लग देती हूं और यहां पर मैं शाम को खाना की अबना थी प्यू को भूक ही लग गई और सुबा मैंने बच्चों को लंच में स्कूल लंच ब्रेक में सेंड़िश दिया था ना तो वही वाला सेंड़िच ने बोला मम्मी अगर रखा है न तो प्लीस मुझे बना के दे दो तो एक डो ब्रेड पड़े वेते मोटे वाले मैंने कि यारी ब्रेड भी खतम हो जाएंगे तो बस वो पीऊ को बना के दे दिया था मेरी पीऊ को ना सच में थोड़ी थोड़ी देर में बहु लगती रहती है तो बस उसी के लिए और वैसे बाकी मैं इसको लिमिटेट बोलती हूं कि पीऊ इतना वो नहीं करना चाहिए बाकी ठीक है बच्चे अपनी हेल्थ के कोडिंग खाते हैं जैसी उनकी होती है है और है और मेरा बेटा है वो कुछ भी नहीं खाता है उसे जबरदस्ती खिलाना पड़ता है तो हर बच्चे के अपनी एक वह होती है कैपिसिटी खाने की चलिए कितना बोलती हूं ना मैं यहां पर प्लेटिंग मैंने कर ली थी आलू बैंगा चावल रोटी और साले बहुत ही ज्यादा टीस्टी बने था थोड़ा ना मैं तरी वाला बनाती हूं क्यूंकि चावल फिर खाए नहीं आरा क्यों यहां स्कते है किसे आपका राव लोग ठेलिकरत आलो तो कर रोड़़ी कि पूजा चिडगई पूजालगिए पूजाल चीटड़ए अभीशत जीत गया अभीशति गया विशेक जीत गया ऑपको ख mossykolyb ताकि मैं बिग बॉस भी देखती नहीं क्योंकि देखो दो गुंटे का आता है फिर मेरे को काम भी करना होता है इसी बीच में मैंने कपड़े भी खाना बनाया लेकिन किचन क्लीन करी पूरी किचन को साफ करा तो बस यह था आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताना कौन कौन बिग बॉस देखता है यह नहीं देखता है वो भी ज़रूर बताना यहां पर बस सारे कपड़े में अरेंज करके लगा रही इसके बाद मैंने बदोनों बच्चे को सुला दिया था इसके बाद प्यूंकि आपने बोला मुझे दूद गरम करके दे दो और मैं जा रहा हूं जो जवा मिर्चे हैं बड़ी चोटी है नहीं और वो लाल भी हो गए बीचारी तो यह गलत है ना मैं अपना तोड़ के ले जाया करों कि हां से हारी मिर्चे और यह घिया की बेल है यह यह फूल आगा अप गी आएंगे इसमें घर के घिया वनाएंगा आएंगा यह मैं तो अच्छा आप तो तीन हो गई यह देखो कितनी एक कल ना मैं आके दिखाऊंगी हर्याली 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 चारो तरफ हर्याली वैसे उस दिन जब मैंने ओ कड़ी पत्ते को देख लो यह और भाई है यह मुझे लगता है यह जो बारिशों का मौसम होता है इसमें ज्यादा वो हो जाते है यह ग्रीन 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 अच्छा